Hello everyone, welcome to Amazon Academy. Student, आज एक हम इंपॉर्टेंट टॉपिक डिस्कस करने जा रहे हैं जिस पर हम टिप्स देखेंगे कि मॉलिक्यूल में Geometrical Isomerism कब होगा और कब नहीं होगा। So topic is in chemistry isomerism, और हम कुछ टिप्स देखेंगे जिससे हम आइडेंटिफाई कर पाएंगे कि ये मॉलिक्यूल जीआई शो करेगा या नहीं करेगा। ठीक है, तो हम सबसे पहले बात करते हैं ऐसे मॉलिक्यूल्स की जिनमें क्या हो, जो सब्स्टिट्यूएंट हो वो दो डिफरेंट कार्बन पर हो। तो we are talking about cycloalkanes. So we are talking about cycloalkanes. और साइक्लोअल्केन्स में अगर दो सब्स्टिट्यूएंट हैं और वो दो सब्स्टिट्यूएंट अलग-अलग कार्बन एटम पर हैं और वो कार्बन एटम्स क्या होने चाहिए, sp3, तब ये जीआई शो कर सकता है। समझ में आया? पर अच्छा लगा। तो हम देखते हैं कि मैंने ये क्या बोला। जैसे फॉर एग्जाम्पल हमारे पास साइक्लोप्रोपेन है, it's a cyclic compound, ठीक है। तो हमारे पास ये साइक्लोअल्केन है, साइक्लोअल्कीन भी हो सकता है, ठीक है, मगर ये कंपाउंड है साइक्लिक। अब हमारे पास दो सब्स्टिट्यूएंट्स हैं, लेट से एक Cl है और एक Br है, लेकिन ये दोनों सब्स्टिट्यूएंट एक ही sp3 carbon पर लगे हुए हैं। किस पर लगे हुए हैं? एक ही sp3 carbon पर लगे हुए हैं। तो ये मॉलिक्यूल Geometrical Isomerism शो नहीं कर सकता है। लेकिन अगर इनको मैंने कहां रखा होता, या ऐसा मॉलिक्यूल बनाया होता कि एक Cl यहां है और एक Br यहां है, तो ये दोनों ही क्या है, डिफरेंट एटम्स पर हैं, और ये दोनों एटम्स क्या हैं, sp3 atoms हैं। तो ये मॉलिक्यूल जीआई शो कर सकता है। आप बोलोगे सर ये जीआई कैसे शो कर सकता है? तो हम इसको दो फॉर्म्स में रिप्रेजेंट कर सकते हैं। एक ये फॉर्म जिसमें हाइड्रोजन एटम और ये हाइड्रोजन एटम सेम साइड में, और हम इनको Cl को Br को ऐसे बना दें सेम साइड में। इस पर्टिकुलर ज्योमेट्रिकल आइसोमर को हम क्या बोलते हैं, सिस बोलते हैं, ठीक है। अगर मान लीजिए दोनों हाइड्रोजन एटम्स ऑपोजिट साइड में आ जाएं तो ऐसे ज्योमेट्रिकल आइसोमर को हम क्या बोलते हैं, हम बोलते हैं ट्रांस। क्या बोलते हैं? ट्रांस बोलते हैं। तो ये दो फॉर्म में एग्जिस्ट कर रहा है, एक सिस फॉर्म एक ट्रांस फॉर्म, और दोनों एक दूसरे के क्या है, ज्योमेट्रिकल आइसोमर है। आप थोड़ा ध्यान से देखो, Geometrical Isomerism In Substituted Cycloalkane. तो सब्स्टिट्यूटेड साइक्लोअल्केन में कब जीआई होगा? जब दो सब्स्टिट्यूएंट होंगे, मिनिमम दो हैं, तीन हो सकते हैं, चार हो सकते हैं, ज्यादा भी हो सकते हैं, लेकिन मिनिमम कितने होने चाहिए, दो। सब्स्टिट्यूएंट कौन कौन से लिए, यहां मैंने एक Cl लिया, एक Br लिया। कहां पर होने चाहिए? ऑन डिफरेंट एटम्स। तो यहां देखो ये दोनों डिफरेंट एटम्स पर है, और ये एटम्स क्या होने चाहिए, sp3 atoms होने चाहिए। कुछ बच्चे बोलेंगे सर ऐसा क्यों, sp3 atoms क्यों? मान लो स्टूडेंट्स कि अगर ये मान लो कि sp2 atom होता जिसपे मैं Cl लगाता, या Br लगाता तो क्या होता कि यहां पर कार्बन की चारों वैलेंसी पूरी हो जाती। दो तो क्या हो गई सिग्मा बॉन्ड जो साइक्लिक रिंग बना रहे हैं, एक पाई बॉन्ड बना लिया, तीसरी वैलेंसी पूरी हो गई, और एक ये सिग्मा बना लिया। तो अब अगर चारों वैलेंसी पूरी हो गई तो यहां पर जो हम हाइड्रोजन लेकर के आए हैं वो पॉसिबल नहीं हो पाएगा। इसीलिए sp2 carbon पर सब्स्टिट्यूएंट अगर लगा है तो उसको हम कंसीडर नहीं करेंगे स्टूडेंट्स। हमें कौन से सब्स्टिट्यूएंट चाहिए? वो सब्स्टिट्यूएंट जो कहां जुड़े हुए हों, sp3 atoms पर जुड़े हुए हों। ये sp3 atoms carbon भी हो सकते हैं और कोई दूसरे एटम्स भी हो सकते हैं, राइट स्टूडेंट्स। तो यहां ध्यान रखना है हमें दो सब्स्टिट्यूएंट मिनिमम दोनों डिफरेंट एटम्स पर होने चाहिए और वो एटम्स क्या होने चाहिए, sp3 atoms होने चाहिए। इस बात को मैं थोड़ा और अच्छे से समझाता हूं। मान लो कि हमारे पास ये मॉलिक्यूल है और आपसे कहा जाए क्या ये मॉलिक्यूल जीआई शो करेगा? So the answer for this question is no, it will not show GI, because yes there are two substituents, but these two substituents are associated to identical और वन कार्बन एटम। और ये कार्बन एटम जरूर sp3 है मगर एक ही एटम पर दोनों जुड़ गए। अगर आप इसको थोड़ा और डिटेल में बनाओगे तो आप ये देखोगे कि Cl की Cl की लोकेशन, H की H की लोकेशन, यहाँ H की H की लोकेशन सब एक जैसी दिख रही है और यहाँ पे सिस ट्रांस या ज्योमेट्रिकल आइसोमर बनने का कोई स्कोप नहीं है, ठीक है। तो yes it is not possible. Second हम देखते हैं, yes very interesting question, it's a four member cyclic ring and yes you can say there are two substituents. These two substituents are associated to two different atoms and yes these atoms are what? sp3 hybridized atoms. So students, अगर हम इसको स्ट्रक्चर को बनाएं तो हम समझ भी सकते हैं कि ये GI show करेगा। ध्यान से देखिए, ये स्ट्रक्चर में दोनों H same side में मैंने बना दिए, ये इसका कौन सा फॉर्म हो गया, सिस फॉर्म हो गया। भाई ये मैं समझाने के लिए बता रहा हूं, क्वेश्चन का आंसर तो आप देख के बता सकते हो, ठीक है, जो हमने डिस्कस किया उस पॉइंट के बेसिस पर। तो हमने दोनों फॉर्म बना लिए इसमें, सिस जिसमें एच एच सेम साइड में है और ट्रांस जिसमें एच एच ऑपोजिट साइड में है। बट देखा कैसे, two substituents, different atoms and these atoms are sp3। Okay, बड़ा इजी क्वेश्चन है। नेक्स्ट अपन देखते हैं क्वेश्चन नंबर 3। इस स्ट्रक्चर में आप देखोगे दो सब्स्टिट्यूएंट्स तो हैं, डिफरेंट एटम्स पर भी हैं, बट जो ऊपर वाला एटम है वो क्या है, sp3 है, और जो ये वाला एटम है ये क्या है, sp2 है, राइट। ये सब्स्टिट्यूएंट देखो सेम है यहाँ पे, दोनों Cl, it's okay, दो सब्स्टिट्यूएंट होने चाहिए, they can be identical but they should be present on different atoms, ठीक है। तो ये GI इसलिए शो नहीं कर रहा है क्योंकि जो क्लोरीन सब्स्टिट्यूएंट है यहां पर ये डबल बॉन्डेड कार्बन से जुड़ा हुआ है, so there is no possibility of geometrical isomerism, right students. Next अपन बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 4 की।
कुछ बच्चे यहां पर sp2 देख करके मन बना लिए होंगे कि सर ये भी GI कैसे। यस स्टूडेंट्स, ये GI शो करेगा क्योंकि ये कार्बन sp3 है और ये कार्बन भी sp3 है, और अगर ये sp3 atoms हैं तो yes there is a possibility of geometrical isomerism. और दो सब्सटीट्यूएंट हमारे दो डिफरेंट एटम से जुड़े हैं और दोनों एटम sp3 हैं, yes it will show GI। Students आप लोग सोच रहे होंगे कि सर इसका ज्योमेट्रिकल आइसोमर बना के बता दीजिए, तो स्टूडेंट देख लीजिए कि ये इसका ज्योमेट्रिकल आइसोमेरिज्म हम इस तरह से बना सकते हैं। ये पर्टिकुलर फॉर्म जिसमें दोनों एच सेम साइड में है, ये सिस फॉर्म है, और ये फॉर्म जिसमें दोनों CH3 और दोनों H मैं ऑपोजिट बनाने जा रहा हूं, ये फॉर्म हमारा कौन सा फॉर्म है? It is a trans form. ठीक है, तो हम इस तरह से बना सकते हैं। और हम आंसर देने के लिए ये सब ड्रॉ ना करें, हम ट्रिक की बात कर रहे हैं तो ट्रिक से चलें, राइट। ये एक्सप्लेन कर रहा हूं मैं आपको कि कैसे जीआई बन रहे हैं। Okay, question number five is very interesting. यहां पर देखो इट्स नॉट हाइड्रोकार्बन. मैंने जैसे बोला आपको कि ट्रिक हमने हाइड्रोकार्बन के लिए लिखी थी, but it is applicable for all cyclic compounds. यहां पर हमारे पास कार्बन की जगह क्या है? नाइट्रोजन एटम है, और ये नाइट्रोजन एटम एसोसिएटेड है एक सब्स्टिट्यूएंट से, H, या लोन पेयर भी मान सकते हो, और यहां पर भी एक सब्स्टिट्यूएंट लगा हुआ है CH3। So there are two substituent H and CH3. These two substituents are present on different atoms and these atoms are sp3 hybridized. ठीक है, sp3 hybridized. तो यहां पर अगर आप देखोगे इसका हम ज्योमेट्रिकल आइसोमर बना सकते हैं लाइक this. यहां पर आप देखोगे तो CH3 और यहां पर H, दोनों H सेम साइडेड है। ये इसका कौन सा फॉर्म होगा? सिस। और ऐसे ही मैं अगर दूसरा स्ट्रक्चर बनाता हूं जिसमें दोनों H ऑपोजिट साइड में है, ये इसका कौन सा स्ट्रक्चर होगा? ट्रांस होगा। ये दोनों ज्योमेट्रिकल आइसोमर्स हैं। So yes, there are two substituents present on different atoms and these atoms are sp3 atoms. So this particular molecule will also show GI. धीरे धीरे करके हम क्वेश्चंस में लेवल बढ़ाते जाएंगे, राइट। देखो क्वेश्चन नंबर सिक्स, अब बहुत सारे बच्चों ने देखा दो सब्स्टिट्यूएंट आंसर मार्क कर दिया, yes, but the answer is no, no GI, क्योंकि ये भी sp2 है और ये भी sp2 है, जिससे ये सब्स्टिट्यूएंट एसोसिएटेड है। बात ही खत्म हो गई। एक भी अगर sp2 होता तो बात खत्म हो जाती। यस, यहाँ तो दोनों ही sp2 हैं, तो इसमें ज्योमेट्रिकल आइसोमेरिज्म का कोई सीन, कोई स्कोप नहीं है, नो जीआई। एक बड़ा इंटरेस्टिंग, बहुत मजेदार क्वेश्चन है जो इसमें देखो दो दो साइक्लिक रिंग दिख रही है। तो मैं क्या करता हूं, इसको थोड़ा इजी बना देता हूं आप लोगों के लिए, ठीक है। मैं इसको राइट वाले रिंग को रिप्रेजेंट करता हूं ऐसे, अब आप देख रहे हो दो सब्स्टिट्यूएंट, मतलब इसमें क्या है, H को आप सब्स्टिट्यूएंट मान रहे हो, ठीक है, और ये नाइट्रोजन से जुड़ा हुआ है, और ये नाइट्रोजन क्या है जी, sp3 है, राइट। अब इस रिंग में इस कार्बन को थोड़ा कंसीडर करो, यहां से आप देखोगे तो ये जुड़ा हुआ है ऑक्सीजन एटम से, ये एक तरीके का सब्स्टिट्यूएंट हो गया, और यहां पर क्या आ गया, कार्बन एटम हो गया। इसको रिंग को मैंने थोड़ा सा तोड़ दिया, और तोड़ इसलिए दिया कि मैं समझ पाऊं कि यहां पर मैं इसको sp3 carbon consider कर रहा हूं, ठीक है, तो मैं कंसीडर कर रहा हूं इसको sp3 carbon, ठीक है, और इसको sp3 carbon consider कर रहा हूं। So there are two sp3 atoms, sorry two sp3 atoms जिस पर सब्स्टिट्यूएंट लगे हुए हैं, ठीक है, डिफरेंट सब्स्टिट्यूएंट लगे हुए हैं यहाँ पे, तो यहाँ H लगा हुआ है, यहाँ O लगा हुआ है। तो yes, this molecule will show geometrical isomerism. अब बहुत सारे स्टूडेंट बोल रहे हैं सर समझ में नहीं आया, तो एक काम करते हैं, इसको थोड़ा और अच्छे से मैं आपको समझा देता हूं। इस मॉलिक्यूल को मैं दूसरे तरीके से भी बना देता हूं, जहां पर मैं H की और लोन पेयर की पोजीशन को बिल्कुल चेंज नहीं कर रहा हूं, मैं चेंज कर रहा हूं ऑक्सीजन की और कार्बन की पोजीशन को, ऐसे। अब आप ध्यान से देखिए, इस लेफ्ट वाले मॉलिक्यूल में O और H close हैं, ठीक है, जो O है और H है वो आपस में क्या है, क्लोज है, और इस मॉलिक्यूल में देखिए C और H close है। तो ये तो हुआ ना रेस्ट्रिक्टेड रोटेशन से बनने वाले दो डिफरेंट मॉलिक्यूल, यहां क्लोजनेस O और H के बीच में है और यहां क्लोजनेस C और H के बीच में है, और ये दोनों मॉलिक्यूल्स एक दूसरे के क्या हैं, ज्योमेट्रिकल आइसोमर्स हैं। यस, सो स्टूडेंट्स, बड़े इंटरेस्टिंग क्वेश्चन इस पर बन जाते हैं और हमें इस तरीके के क्वेश्चंस में ट्रिक लगानी है, कहीं कहीं हमें कॉमन सेंस भी लगाना है, और कॉमन सेंस लगाने के लिए आप दो रिंग दी हैं तो आप भावनाओं में ना बहें, आप एक रिंग को बना लें और दूसरी रिंग को एज ए सब्स्टिट्यूएंट मान लें। बहुत सारे स्टूडेंट बोलेंगे कि आपने सर काट कैसे दिया है इसको। यस, मैंने इसको सिर्फ कंसीडर किया है, एक्चुअल में तो ये जुड़ा रहेगा ऐसे। सिमिलरली यहां भी मैंने इसको कंसीडर किया है, ये जुड़ा रहेगा ऐसे, बट मुझे आंसर ये थोड़ी देना था कि ये क्या है क्या नहीं, मुझे तो आंसर देना था कि ये जीआई शो करेगा कि नहीं, और उसके लिए मुझे क्या करना था, चेक करना था। तो चेक करने के लिए मैंने कट किया है और कट करके मैंने देखा कि यहां पर लोन पेयर और कार्बन सेम साइड में और यहां पे लोन पेयर और ओ सेम साइड में, तो डिफरेंट है, और डिफरेंट है तो जीआई शो करेगा। Okay students, so happy learning, thank you very much, bye bye.
For detailed videos, daily practice problems and live chat, visit academy.amazon.in or download the app.